दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ चर्चा में हूं haryana vidhan sabha chunav को लेकर, क्योंकि विधानसभा का चुनाव है और लगातार आपसे हम विधानसभा चुनाव को लेकर बात किया करते हैं। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव में स्थिति क्या है, haryana का माहौल क्या है, ये लोग जानना चाहते हैं। चाहे वो राजनीति में इंटरेस्ट रखते हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हैं, चाहे वो आम आदमी कोई भी है, सभी जानना चाहते हैं कि उनके विधानसभा क्षेत्र का माहौल क्या है। और हम भी लगातार आपको प्रयास कर रहे हैं प्रतिदिन एक लोकसभा क्षेत्र की नौ विधानसभाओं के बारे में जानकारी देने का। हमने आपको बताया जो हिसार लोकसभा की नौ विधानसभा की सीटें हैं वहाँ क्या स्थिति है। मैंने आपको बताया कि गुरुग्राम लोकसभा की जो नौ विधानसभा सीटें हैं वहाँ का क्या हालात हैं और रोहतक लोकसभा की जो नौ विधानसभा सीटें हैं वहाँ की किस प्रकार की स्थिति बनी हुई है। आज आपके साथ मैं चर्चा में हूँ भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा को लेकर। भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट जहां से चौधरी धर्मवीर लगातार तीसरी बार सांसद हैं। चौधरी धर्मवीर जिन्होंने दो बार श्रुति चौधरी को चुनाव में हराया और अब की बार उन्होंने रावदान सिंह को चुनाव में हराया लोकसभा चुनाव में, हैट्रिक बना चुके हैं चौधरी धर्मवीर। जो पिछला चुनाव अभी हाल ही में 2024 का लोकसभा का हुआ, जिसका 4 जून को परिणाम आया था, भिवानी महेंद्रगढ़ को कहा गया था कि टाइट है फाइट दोनों नेताओं में, लेकिन जो समीकरण निकल करके आए उसके अंदर 6 सीटों पर भाजपा आगे रही और 3 पर congress आगे रही भिवानी महेंद्रगढ़ में। विधानसभा चुनाव को लेकर के क्या माहौल है, विधानसभा चुनाव को लेकर स्थिति क्या है और लोकसभा चुनाव से कितना इत्र ये चुनाव रहेगा, इस पर नज़र है। तो मैं आपको बता दूं कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव दोनों के अलग मुद्दे थे। लोकसभा चुनाव में जहां लोगों ने कहा था कि ये देश का चुनाव है, इसके बड़े मुद्दे होंगे, चौधरी देवीलाल कहा करते थे, मैं आपको बता दूं, चौधरी देवीलाल कहा करते थे जो बड़ा चुनाव होता है लोकसभा का चुनाव, उसकी बड़ी पर्ची होती है और जो छोटा चुनाव होता है विधानसभा का चुनाव, राज्य का चुनाव, उसकी छोटी पर्ची होती है। तो ये छोटी पर्ची का चुनाव है, इसके अंदर मुद्दे भी बदले हुए होंगे, इसके अंदर नारे भी बदले हुए होंगे, इसमें चेहरे भी बदले हुए होंगे। और भिवानी महेंद्रगढ़ कितना बदलेगा? भिवानी महेंद्रगढ़ जहां पर 2019 के विधानसभा चुनाव में भिवानी विधानसभा सीट bjp ने जीती थी, लोहारू विधानसभा सीट bjp ने जीती थी, तोशाम की विधानसभा सीट congress ने जीती थी, किरण चौधरी आजकल भाजपा में चली गई थी। दादरी की सीट विधानसभा दादरी, यहाँ निर्दलीय कैंडिडेट थे। बाढड़ा की विधानसभा सीट जजपा ने जीती थी, जननायक जनता पार्टी ने। महेंद्रगढ़ की सीट congress ने जीती थी, अटेली की सीट भाजपा ने जीती थी, नांगल चौधरी की सीट भाजपा ने जीती थी और नारनौल की सीट भाजपा ने जीती थी। यानी कि नौ विधानसभाओं में से एक पर जननायक जनता पार्टी थी, दो पर congress थी और छः पर भारतीय जनता पार्टी थी।
इस चुनाव में क्या हो सकता है? भिवानी महेंद्रगढ़ की इन नौ विधानसभा सीटों पर इस समय माहौल क्या बनाया हुआ है, इसको लेकर आपके साथ चर्चा में हूँ। अगर सबसे पहले मैं आपसे बात करूँ भिवानी ज़िले की, तो भिवानी ज़िले की तीन विधानसभा सीटें भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा में आती हैं। भिवानी में चार विधानसभा की सीटें हैं, भिवानी, लोहारू, तोशाम और बवानी खेड़ा। बवानी खेड़ा विधानसभा सीट हिसार में आती है और भिवानी, लोहारू, तोशाम ये भिवानी महेंद्रगढ़ में है। तो भिवानी ज़िले की इन तीनों विधानसभा सीटों की आपसे बात करें तो भिवानी विधानसभा में घनश्याम सर्राफ के पास एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी का टिकट है। congress ने ये सीट, यानी कि जो भिवानी की सीट, समझौते के अंदर अलायंस के तहत कम्युनिस्ट पार्टी को दी है, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी को। भाजपा की तरफ से घनश्याम सर्राफ फिर मैदान में है। घनश्याम सर्राफ तीन बार विधायक बन चुके हैं, अब फिर मैदान में हैं और कम्युनिस्ट पार्टी ने कॉमरेड ओम प्रकाश को अपना कैंडिडेट बनाया है। घनश्याम सर्राफ के साथ में जहां एंटी इनकम्बेंसी है भाजपा की 10 साल की सरकार की, उनकी अपनी विधायकी की भी, और उनके साथ में कई बातें जुड़ी भी रही हैं। मेरे भिवानी के कुछ साथियों से बातचीत चल रही थी तो बता रहे थे कि ज़मीन के मामलों में, कई मामलों में घनश्याम सर्राफ पर उंगलियां भी उठी। घनश्याम सर्राफ के जो आ, मामले थे उन पर आरोप भी लगे और इन सब के चलते घनश्याम सर्राफ को जो हरियाणा सरकार का वज़ीर बनाया गया था, मंत्री बनाया गया था, वो हटाया भी गया वहाँ से। खैर, भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर घनश्याम सर्राफ को मौका दिया है और congress पार्टी की तरफ से ये सीट अलायंस में है और कॉमरेड ओम प्रकाश यहाँ पर चुनाव मैदान में है। कहा जा रहा है कि भिवानी के अंदर आमने सामने का मुकाबला है। घनश्याम सर्राफ के साथ जहाँ एंटी इनकम्बेंसी है तो वहीं कॉमरेड ओम प्रकाश, जिन्होंने यूको बैंक की नौकरी से रिज़ाइन दे करके, वहाँ के मैनेजर थे, उससे रिज़ाइन दिया था और राजनीति में आई। किसान आंदोलन हो, कर्मचारी आंदोलन हो, खिलाड़ियों का आंदोलन हो, पहलवानों का आंदोलन हो, ओम प्रकाश हमेशा सामने दिखते थे। कॉमरेड ओम प्रकाश के लिए पूरे हरियाणा भर के कर्मचारी उनके समर्थन में अभियान भी चला रहे हैं। और भिवानी विधानसभा को लेकर कहा जा रहा है कि यह टक्कर कांटे की है, लेकिन एज ओम प्रकाश को है, कॉमरेड ओम प्रकाश को, और कहा जा रहा है कि कॉमरेड ओम प्रकाश इस सीट को जीत सकते हैं। तो भिवानी महेंद्रगढ़ की पहली विधानसभा सीट जहां कांटे का संघर्ष है, लेकिन congress और कम्युनिस्ट का जो अलायंस है ये चुनाव जीतने की स्थिति में जा सकता है कॉमरेड ओम प्रकाश। इनके लिए कहें तो ग्रीन सिग्नल दे सकते हैं। अगर अगली विधानसभा की बात करूं तो फिर अगली विधानसभा है लोहारू। लोहारू के अंदर जेपी दलाल, जेपी दलाल विधायक हैं आजकल, 2019 में विधायक बने थे। विधायक बनके सरकार में वजीर भी हैं, पहले कृषि मंत्री थे और फिर मिनिस्टर फाइनेंस हुए। अपने उनके जो बयान आते हैं उनको लेकर कई बार चर्चाओं में रहते हैं, किसानों को लेकर, अन्य सभी मामलों को लेकर उनके बयान जो है चर्चा का केंद्र बनते हैं। जेपी दलाल के पक्ष में अमित शाह रैली करके गए थे बड़ी, राजवीर फरेटिया यहाँ पर congress के कैंडिडेट हैं। राजवीर फरेटिया के लिए भी ये कहा जाता है कि राजवीर फरेटिया बड़े सामाजिक आदमी हैं। वैवाहिक कार्यक्रमों में उनके शगुन और लगन की जो बात चलती है, उनके मुंह दिखाई की बात जो चलती है, यानी कि लड़की की शादी में कन्यादान और लड़के की शादी में शगुन, ये भी चर्चाओं में रहता है। लोहारू के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो जिस प्रकार की हवा है उस हवा के हिसाब से राजवीर फरेटिया जेपी दलाल को कड़ी टक्कर दे रहे हैं और इस टक्कर में एस जो है वो राजवीर फरेटिया का है। राजवीर फरेटिया आगे दिखाई पड़ रहे हैं। राजनीतिक लोग और वहाँ के जो खबर नवीस हैं, अखबार नवीस हैं या वहाँ के जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं, मेरी जिनसे बात हुई उससे ये सामने आता है कि राजवीर फरेटिया चुनाव जीत सकते हैं। तीसरी विधानसभा सीट है तोशाम, चौधरी बंसीलाल की सीट। चौधरी बंसीलाल की विधायक वाली सीट जिस पर चौधरी बंसीलाल कई बार विधायक बनते रहे, उनके बेटे चौधरी सुरेंद्र सिंह विधायक बने। सुरेंद्र सिंह की पत्नी यहाँ पर किरण चौधरी विधायक बनी congress से पांच बार। congress छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में जा चुकी हैं, खुद तो बन गई हैं राज्यसभा के सदस्य। अनिरुद्ध चौधरी के पास टिकट है congress का। अनिरुद्ध चौधरी रणबीर महिंद्रा के बेटे हैं। रणबीर महिंद्रा के बेटे अनिरुद्ध चौधरी के पास लोग कह रहे हैं कि चौधरी बंसीलाल की जो विचारधारा के लोग हैं उनका समर्थन अनिरुद्ध के पास ज़्यादा है। तोशाम से जाने के बाद, यानी कि जब से भारतीय जनता पार्टी में चली गई, तो तोशाम के अंदर एक बड़ा फैक्टर चौधरी धर्मवीर का भी है और चौधरी धर्मवीर और किरण चौधरी का आपसी जो आंकड़ा है वो 36 का रहा है। 36 के आंकड़े में फंसे हुए हैं। श्रुति चौधरी के सामने कई चुनौतियां हैं, तो अनिरुद्ध चौधरी के सामने, क्योंकि पहली बार वो चुनाव मैदान में है, मेहनत वहाँ की हुई है और राजनीतिक लोग कह रहे हैं कि अनिरुद्ध चौधरी वहाँ पर एज है, उनको वो आगे हैं। यानी कि श्रुति चौधरी जो पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़ने जा रही है, अपने ही चचेरे भाई अनिरुद्ध चौधरी के सामने उनका जो जलवा है वो कमज़ोर है। और अगर कहें तो राजनीतिक भाषा के अंदर अनिरुद्ध चौधरी को हरी झंडी मिल सकती है चंडीगढ़ की और वो चुनाव जीत सकते हैं, चुनाव में आगे दिखाई पड़ रहे हैं। तो भिवानी ज़िले की ये तीन विधानसभा सीटें, जिनमें से पहले दो भाजपा के पास थी और एक congress के पास थी, अब इन तीनों सीटों पर congress को एज है। अगर अगली बात करें तो फिर इसके अंदर दादरी जिला आ जाता है, चरखी दादरी जिला। दो विधानसभा की सीटें हैं और ये भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा के अंदर आता है। दादरी से पिछली बार चुनाव जीते थे सोमवीर सांगवान निर्दलीय, और बाढड़ा से चुनाव जीती थी नैना चौटाला जननायक जनता पार्टी की। इस चुनाव में क्या है तो आपको बताता चलूं कि दादरी के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने जो टिकट दिया है वो बबीता फोगाट का टिकट काट करके और टिकट मिला है सुनील सांगवान को। सुनील सांगवान यहाँ पर पूर्व मंत्री सतपाल सांगवान के बेटे हैं। सुनील सांगवान जेलर थे और जेलर की यानी कि सरकारी नौकरी छोड़ करके राजनीति में आए, भाजपा ने टिकट दिया और अब चुनाव मैदान में है।
सुनील सांगवान के सामने जिनको टिकट दिया है congress ने, उनका नाम है मनीषा सांगवान। मनीषा सांगवान के पति हैं विकास सांगवान, नौकरशाह हैं, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं और मनीषा सांगवान इस समय चुनाव मैदान में डटी हुई हैं। सुनील सांगवान के साथ एक बात आ रही है कि इनके पिताजी दो बार विधायक रहे हैं, एक बार चौधरी बंसीलाल के टिकट पर और एक बार हरियाणा जनहित congress के टिकट पर। दोनों बार ये वजीर बनने का मौका भी मिल गया था, दोनों बार ही। जब हरियाणा जनहित congress से बने थे तो फिर चले गए थे congress के अंदर bhupinder singh hooda जी के साथ। उसके बाद में bhupinder singh hooda जी के साथ रहे और चुनाव से पहले अभी उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी, लोकसभा चुनाव से पहले ही congress, बाद में भाजपा ने उनके बेटे को टिकट दिया। दादरी के लिए कहा जा रहा है कि मनीषा सांगवान आगे दिखाई पड़ रही हैं। दादरी विधानसभा सीट को लेकर कहा जा रहा है कि यहाँ पर congress का माहौल है और मनीषा सांगवान चुनाव जीतने की तरफ है। अगर बाढड़ा विधानसभा की बात करूं, जो पांचवी विधानसभा और चरखी दादरी जिले की दूसरी विधानसभा, नैना चौटाला चुनाव मैदान में अब की बार नहीं है, जननायक जनता पार्टी की नेत्री विधायक। बाढड़ा में सोमवीर सिंह को टिकट दिया है congress ने। सोमवीर सिंह पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय चौधरी बंसीलाल के दामाद हैं। सोमवीर सिंह को टिकट congress का है और उमेद पातुवास को टिकट दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, नए चेहरे हैं। सोमवीर सिंह के साथ में जहां चौधरी बंसीलाल की विचारधारा जुड़ी हुई है तो उमेद पातुवास बताया जाता है बड़े बिजनेसमैन हैं। चुनाव के अंदर कहा जा रहा है कि सोमवीर सिंह को एज है। congress के पक्ष में बाढड़ा के अंदर भी congress की हवा है और सोमवीर सिंह चुनाव जीत सकते हैं, इनके लिए भी हरी झंडी है, ग्रीन सिग्नल है। तो ये पांच सीटें हुई जाटलैंड की, भिवानी जिला और चरखी दादरी जिला। अगली चार विधानसभा सीटें आती हैं भिवानी महेंद्रगढ़ में, महेंद्रगढ़ जिले की। महेंद्रगढ़ में राव दान सिंह कैंडिडेट हैं congress के, विधायक थे, निवर्तमान विधायक, सांसद का टिकट भी मिला था, चुनाव हार गए थे। दान सिंह के साथ में पहले एक बात चली थी कि उनका टिकट कट सकता है congress का, लेकिन congress ने अपने सभी निवर्तमान विधायकों को टिकट दिया और दान सिंह जी को भी टिकट मिला। दान सिंह के सामने जो कैंडिडेट हैं भारतीय जनता पार्टी के, पंडित रामविलास शर्मा का टिकट काटा था भारतीय जनता पार्टी ने और उनके स्थान पर कमल सिंह को टिकट दिया। कमल सिंह भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष भी रहे हैं, कैडर बेस कार्यकर्ता हैं, लेकिन, लेकिन जो रामविलास शर्मा के आंसू थे वो भारतीय जनता पार्टी के लिए यहाँ भारी पड़ते दिख रहे हैं। पंडित रामविलास शर्मा ने अपने जो कार्यकर्ताओं और समर्थकों के बीच में कहा था कि मुझे कमज़ोर कर दिया, वो कमज़ोरी भारतीय जनता पार्टी के लिए कमज़ोरी बन सकती है। यहाँ पर एक तीसरे कैंडिडेट और हैं संदीप सिंह। संदीप सिंह पिछला चुनाव भी लड़े थे। संदीप सिंह एसडीएम के नाम से फेमस हैं, पूर्व मंत्री चौधरी बहादुर सिंह के बेटे हैं। संदीप सिंह ने पिछला चुनाव भी लड़ा था 2019 का और उसके अंदर बत्तीस तैंतीस हज़ार वोट लिए थे। वहाँ पर लोकप्रिय भी हैं, लेकिन तिकोना संघर्ष बनने में यहाँ पर भी राव दान सिंह को एज है। बताते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी का और जो खासकर ब्राह्मण मतदाता है, उसका झुकाव दान सिंह की तरफ ज़्यादा है। हालांकि पहले लगता था कि सीट फंसी हुई है, लेकिन अब महेंद्रगढ़ की हवाएं ये कहती हैं कि महेंद्रगढ़ में राव दान सिंह फिर आ सकते हैं। अगली विधानसभा की बात करें तो फिर अटेली विधानसभा सीट। अटेली के जो विधायक थे डॉक्टर सीताराम, उनका टिकट काट करके और टिकट दिया गया आरती राव को। आरती राव राव इंद्रजीत सिंह की बेटी हैं, राव इंद्रजीत सिंह की बेटी हैं आरती राव, और उनके सामने जो टिकट congress ने दिया वो दिया अनीता यादव को। अनीता यादव यहाँ की पूर्व विधायक हैं। यहाँ पर एक टिकट और मिला आम आदमी पार्टी का सुनील यादव को, वो भी चर्चाओं में है। अगर अटेली की आपसे बात करें तो राव इंद्रजीत सिंह ने अपनी बेटी को पॉलिटिकल एडजस्ट करने के लिए इस चुनाव में ये दाव खेला कि उनकी बेटी को टिकट मिले। राव इंद्रजीत के लिए कहा जाता था कि अहीरवाल में उनका प्रभाव है, कहीं भी उनकी बेटी चुनाव जीत सकती है, तो उनको अटेली में भाग्य आजमाने के लिए भेजा गया। लेकिन राजनीतिक हवाएं कह रही हैं कि आरती राव भी चुनाव में फंसी हुई हैं। अटेली के अंदर आरती राव के लिए वो चुनाव इतना आसान नहीं है जितना समझा गया था। अटेली के लिए वैसे तो भारतीय जनता पार्टी की कैंडिडेट, क्योंकि राव इंद्रजीत सिंह का बड़ा औरा है, बड़ा कद है, लेकिन एक पुरानी कहावत है कि गिरते हैं शह सवार ही मैदान जंग में, या कहा जाता है कि जो बड़े नाविक होते हैं वो कई बार लहरों का सामना नहीं कर पाते और उनकी जो किश्ती है वो डूब जाती है। तो अटेली के अंदर आरती राव भले ही हैवी वेट कैंडिडेट खुद भी हैं, खिलाड़ी बेटी हैं, उनके पिता भी हैवी वेट हैं, लेकिन आरती राव को हम यहाँ पर येलो सिग्नल देंगे, यानी कि उनकी गाड़ी रेंग रही है, अभी हरी बत्ती की तरफ नहीं है, चंडीगढ़ की साइड नहीं है। अगर कहीं भीतरघात जैसी और ये तमाम बातें हुई तो फिर उनकी गाड़ी रेड लाइट पटक सकती है और नहीं तो उनको ग्रीन सिग्नल मिल सकता है। अभी आरती राव को यहाँ पर हम येलो सिग्नल देंगे और मुकाबला कड़ा है। अगर अगली बात करूँ तो नांगल चौधरी, नांगल चौधरी से अभय सिंह यादव तीसरी बार चुनाव मैदान में है। सेवानिवृत्त नौकरशाह हैं अपना अभय सिंह यादव जी, आईएएस रहे, उनके परिवार में बहुत सारे अधिकारी हैं, आईएएस, एचपीएस, एचसीएस, तमाम अधिकारी, जुडिशरी के लोग वो राव अभय सिंह के परिवार में आते हैं। राव अभय सिंह 2014 में विधायक बने, मनोहर लाल उनको मंत्री बनाना चाहते थे, नहीं बना पाए राव इंद्रजीत सिंह के विरोध के चलते। 2019 में राव अभय सिंह फिर विधायक बने, विधायक बनते ही फिर मंत्री बनाना चाहते थे, फिर नहीं बन पाए, बीच में उनको मंत्री बनाया गया। राव अभय सिंह आजकल haryana सरकार के वजीर हैं, सरकार कार्यवाहक है, केयर टेकर सरकार है तो केयर टेकर मिनिस्टर हैं वो भी। अभय सिंह चुनाव मैदान में गए थे तो कहीं कहीं उनको भी विरोध का सामना करना पड़ा, ये पहली बार हुआ। अभय सिंह के सामने जो चुनाव लड़ रही हैं यहाँ पर वो चौधरी मूलाराम गुजर समाज से आते हैं। चौधरी मूलाराम यहाँ पर विधायक रहे थे, उनकी परिवार से हैं मंजू, मंजू को टिकट मिला है, वो चुनाव मैदान में है।
चौधरी मूलाराम पिछला चुनाव जननायक जनता पार्टी के टिकट पर लड़े थे और सेकंड स्थान पर रहे थे, दूसरे नंबर पर। बाद में उनका परिवार congress में चला गया और मंजू को congress का टिकट मिला। यहाँ पर कहा जा रहा है नांगल चौधरी में भले ही अभय सिंह का विरोध है, लेकिन फिर भी अभय सिंह चुनाव जीतने की तरफ अग्रसर हैं। अभय सिंह चुनाव जीत सकते हैं, राव अभय सिंह। तो राव अभय सिंह को नांगल चौधरी में ग्रीन सिग्नल देंगे, चुनाव वो जीत सकते हैं। अगर अगली बात करें तो अंतिम विधानसभा सीट नारनौल। नारनौल से ओम प्रकाश यादव निवर्तमान विधायक हैं। पहले चर्चाएं चली थी कि ओम प्रकाश यादव का टिकट कट सकता है, लेकिन बाद में भारतीय जनता पार्टी ने ओम प्रकाश यादव पर भरोसा जताया, उनको टिकट मिला। ओम प्रकाश यादव चुनाव मैदान में हैं। उनके सामने जो कैंडिडेट हैं वो हैं राव नरेंद्र सिंह। राव बंसी सिंह के बेटे हैं। 2009 में haryana जनहित congress के टिकट पर चुनाव जीते थे, चुनाव जीत करके विधायक बने थे और बाद में चले गए थे bhupinder singh hooda जी के साथ, कुलदीप बिश्नोई को अकेला छोड़ करके। जो पांच विधायक आए थे उनमें राव नरेंद्र सिंह भी एक थे। राव नरेंद्र सिंह चुनाव मैदान में है, ओम प्रकाश यादव चुनाव मैदान में है। मुकाबला कड़ा है, लेकिन नारनौल के लिए भी कहा जा रहा है क्योंकि नारनौल के अंदर सैनी मतदाता बड़ी संख्या में है। सबसे छोटी विधानसभा सीट है पूरे haryana के अंदर नारनौल। लोग कहते थे कि अगर राव इंद्रजीत सिंह अटेली या नांगल चौधरी या किसी और सीट के बजाय नारनौल की तरफ देखते तो वो ज़्यादा इजी रहती उनकी बेटी आरती के लिए, लेकिन टिकट मिला ओम प्रकाश यादव को और ओम प्रकाश यादव यहाँ पर आगे हैं। ओम प्रकाश यादव के लिए ग्रीन सिग्नल है, वो चुनाव जीत सकते हैं। तो ये थी भिवानी महेंद्रगढ़ की नौ विधानसभा सीटें, जिसमें हमने आपको बताया कि छः विधानसभा सीटों पर congress को बढ़त है, दो विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को बढ़त है और एक विधानसभा सीट अटेली, जहां से राव इंद्रजीत सिंह की बेटी मैदान में है। आगे तो हैं लेकिन उनको क्लीन क्लियर अभी झंडी नहीं मिल सकती, हरी झंडी क्लियर नहीं है, येलो सिग्नल है। तो एक बार फिर दोहरा दें, भिवानी में कॉमरेड ओम प्रकाश को, जो इंडिया अलायंस के कैंडिडेट हैं कॉमरेड ओम प्रकाश, उनके लिए ग्रीन सिग्नल, लोहारू में राजवीर फरेटिया के लिए ग्रीन सिग्नल, तोशाम में अनिरुद्ध चौधरी के लिए ग्रीन सिग्नल, चरखी दादरी में मनीषा सांगवान को हरी झंडी, बाढड़ा के अंदर सोमवीर सिंह को हरी झंडी, महेंद्रगढ़ में राव दान सिंह चुनाव जीतने की तरफ अग्रसर हैं, नांगल चौधरी में अभय सिंह यादव चुनाव जीत रहे हैं, नारनौल में ओम प्रकाश यादव के लिए ग्रीन सिग्नल है और अटेली में आरती राव आगे हैं लेकिन उनके लिए येलो सिग्नल है। आप हमारी इस बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें deshrojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।